हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है जेडी और आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अनटच वर्ल्ड। और आज हम बात करेंगे बीएससी पार्ट फर्स्ट के अंदर physics के अंदर अपने पास बुक का नाम है machnics and oscillator और oscillator physics, और इसमें हम MCQ पढ़ेंगे। हमने दो चैप्टर पढ़ लिए हैं, यदि आपने वो दोनों चैप्टर नहीं देखे तो आप पीछे जाकर के देख सकते हैं। और आज हम बात करेंगे चैप्टर नंबर थ्री का। तो शुरू करते हैं और इसमें हम कोशिश करेंगे आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, कुछ न्यूमेरिकल और इसकी कुछ समरी। तो ये आप वीडियो को लास्ट तक देखो, क्योंकि हम इसमें अच्छे क्वेश्चन और कुछ न्यूमेरिकल और समरी, समरी का मतलब है कि आपके पास जो क्वेश्चन हम नहीं लिख पा रहे हैं या जो डायरेक्टली पूछे जा रहे हैं उनके हम आपको कुछ कंटेंट बताएंगे, वहाँ से उनको याद करोगे तो आपको क्वेश्चन डायरेक्टली वहाँ पर आपको अटेंड करने को मिलेगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। पहला क्वेश्चन है, लोरेंज रूपांतरण समीकरण होते हैं, लोरेंज ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशंस आर। तो आपको पता होना चाहिए जो ये इक्वेशंस हैं वो आपके पास कैसी होती हैं, रेखीय होती हैं। ठीक है ना, लोरेंज रूपांतरण समीकरण में जो इक्वेशन होती हैं वो आपके पास कैसी होंगी, रेखीय होंगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है अपने पास, आपेक्षिकता के विशिष्ट सिद्धांत द्वारा किसी द्रव्य कण का वेग प्रकाश वेग से हो सकता है। तो प्रकाश वेग से कभी भी समान नहीं हो सकता, क्योंकि समान होने के लिए उसका जो मास है वो लगभग इनफाइनाइट होना चाहिए और अधिक तो कभी पॉसिबल है ही नहीं। तो इससे हमेशा क्या रहेगा, कम। कोई भी कण है तो यदि द्रव्य कण है तो उसका द्रव्यमान हम, सॉरी, उसकी जो वेग है वो हमेशा प्रकाश वेग से कम ही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, लोरेंज रूपांतरण समीकरण का गैलीलियन समीकरण में होता है जब कण का वेग प्रकाश की तुलना में खालिस्तान होता है। यानी कि लोरेंज रूपांतरण गैलीलियन रूपांतरण में कब चेंज कर सकते हैं? Lorentz transformation reduce to Galilean equations when the particle velocity is compared to velocity of light. तो जब हमारे पास लोरेंज रूपांतरण है वो गैलीलियन रूपांतरण में कब बदल सकते हैं, जब हमारे पास प्रकाश की वैल्यू या वेलोसिटी बिल्कुल अल्प हो। ये ध्यान रखना। कुछ लोग ऐसा समझते हैं कि प्रकाश वेग से थोड़ा सा कम हो या समान होता है ऐसा कर सकते हैं, नहीं, बिल्कुल कम वेलोसिटी रहेगी, यानी कि v जो है वो हमारे पास less than less than less than c होगा। उस कंडीशन में ही आप लोरेंज रूपांतरण को गैलीलियन रूपांतरण में ट्रांसफर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी प्रेक्षक द्वारा उसके सापेक्ष, किसी प्रेक्षक द्वारा उसके सापेक्ष उचित समान अंतराल की तुलना में निर्देश तंत्र में घटना के मध्य मापा गया समय अंतराल होता है। ठीक है ना, समय अंतराल जो होता है ये शायद क्वेश्चन के जो ऑप्शन हैं वो थोड़े गलत छपे हैं। किसी प्रेक्षक द्वारा उसके गतिशील निर्देश तंत्र में घटनाओं के मध्य मापा गया सब समय अंतराल है, उसको बोलते हैं हम समय अंतराल की तुलना में, सही है, समय अंतराल की तुलना में होता है। The time interval measured by an observer for the event occurring in frame moving with respect to him then compare to the proper time interval. तो जो प्रॉपर टाइम इंटरवल है वो हमेशा क्या होता है, अधिक होता है। यानी कि हम, हमने जो वो न्यूमेरिकल पढ़ा था, आपने पढ़ा होगा टो जो होता है, टो हो जो, जो होता है वो आपके पास टो नोट, ठीक है, टो नोट, और इसका फॉर्मूला होता है अपने पास under root, under root one minus V square upon C square, ऐसे होता है। तो जब भी आप समय रखते हैं और जब आप कैलकुलेट करते हैं दूसरे निर्देश फ्रेम में, तो वो हमेशा बढ़ता हुआ मिलता है। और इसमें यह भी ध्यान रखेंगे कि जो समय है वो बढ़ता मिलेगा और जो लंबाई है वो हमेशा छोटी दिखाई देगी। जब कोई भी छड़ वी वेग से गतिशील होती है तो वो आपको छोटी दिखाई देती है। तो क्वेश्चन कहता है किसी प्रेक्षक द्वारा उसके द्वारा सापेक्ष गतिशील उचित समय अंतराल की तुलना में कैसा दिखाई देता है। यानी कि दो निर्देश तंत्र हमारे पास ऐसे, तो एक निर्देश तंत्र में समय टो है, दूसरे समय, दूसरे जो हमारे पास निर्देश तंत्र है उसमें समय कैसा होगा, तो उसमें समय हमेशा कैसा दिखाई देगा आपको, अधिक दिखाई देगा। ध्यान रखना, लंबाई हमेशा छोटी और समय हमेशा ज्यादा दिखाई देता है। अगला है मेसोन का विराम द्रव्यमान। मेसोन का विराम द्रव्यमान अर्ध आयु काल आपको दे रखा है, ठीक है, और अर्ध आयु काल one point eight, one point eight into ten to power ये माइनस एट है, ten to power minus eight है यहाँ पर, ठीक है, ten to power minus eight. जब वह सी बाई टू वेग से गतिशील होता है तो उसकी अर्ध आयु कितनी होगी। यानी कि आपके पास एक निर्देश तंत्र में, ये मान लीजिए एक निर्देश तंत्र है और दूसरे निर्देश तंत्र में आपके पास जो मेसोन है वो इतने velocity one point eight ten to power minus eight second समय के लिए चलता है, किस वेग से, सी बाई टू वेग से, तो उसकी अर्ध आयु काल आपको बतानी है। तो आपको इसमें वही नॉर्मली फॉर्मूला लगाना है कि tau equal to tau naught और under root one minus V square upon C square, ये लगाना है। आपको बता दें कि यहाँ पर टो नोट जो है वो आपको दे रखा है ये one point eight ten to power minus eight second, और जो वेलोसिटी है वी का वैल्यू, ये जो वी की वैल्यू है ये आपको दे रखी है सी बाई टू, और जब इसको सोल्व करेंगे तो आपके पास जो आंसर है वो लगभग आता है two point eight zero ten to power minus eight second. B answer इसमें आपको मिलेगा।
अगला है एक वर्ताकार पटल जिसका तल एक स्थिर निर्देश तंत्र या तल के समानांतर है, गति कर रहा है। इसकी गति को एक्स अक्ष के अनुदिश मापते हुए वेग जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल एस फ्रेम के सापेक्ष आधा लघुपतित होता है, तो आपको ये बताना है कि वो फ्रेम ऑफ रेफरेंस किस गति से, किस वेग से गतिशील था। यानी कि कुल मिला के क्या है, आपके पास ये निर्देश तंत्र है। एक दूसरा निर्देश तंत्र ये है, ये बोल रहा है कि एक निर्देश तंत्र एस है और एक एस डैश है। इस एस में एक आपके पास फ्रेम दे रखा है जिसका क्षेत्रफल ए है और यहाँ पर उसका क्षेत्रफल हमारे पास कितना हो जाता है, ए डैश हो जाता है। तो आपको ये बताना है कि अब ये जो ए है या ए डैश का जो वैल्यू है वो एक का आधा कम मिलेगा, यानी कि आपके लिए यहाँ पर दे रखा है कि ए डैश की वैल्यू ए बाई टू किस वेग पर मिलेगी, ठीक है ना। तो इसको सोल्व करने के लिए हम लंबाई वाला फॉर्मूला लगाएंगे। और एक चीज़ और आपको बता दें, यहाँ पर हमारे पास लंबाई का जो फॉर्मूला है वो है एल बराबर एल जीरो और under root one minus V square upon C square. और ये बोल रहा है कि एक वर्ताकार पटल, ये ध्यान रखना, तो वर्ताकार पटल है तो आपके पास क्या मिलेगा, एल स्क्वायर बराबर एल नोट स्क्वायर बराबर under root one minus V square upon C square. ये आपको फॉर्मूला इसमें लगाना है, ठीक है ना। तो अब आपको क्षेत्रफल निकालना है और क्षेत्रफल निकालने के लिए अपन को क्या करना पड़ेगा, देखो एल, ठीक है ना, अपन को ये करना पड़ेगा कि L equal to L zero और under root one minus V square upon C square लगेगा। और वर्ताकार पटल का जो क्षेत्रफल होता है वो लंबाई का स्क्वायर एल नोट स्क्वायर और इधर से क्या हो जाएगा, अंडर रूट हट जाएगा। तो इधर से अपना अंडर रूट को हटा देंगे, ये हटा दिया और अब ये इस तरह हो जाएगा, सॉरी ये अंडर रूट हट जाएगा, एक मिनट को, हाँ ये अंडर रूट हट जाएगा अपने पास, है ना, और इसको अपन कोष्टक में लगा देंगे। तो ये अपने पास लंबाई गुणा लंबाई होता है। अब आपको अंदर यहाँ पर वेग की जो वैल्यू है वो आपको कैलकुलेट करनी है कि वेग कितना होगा जब यहाँ पर ये क्षेत्रफल लिख सकते हैं आप, इसको ए डैश लिख सकते हैं और इसको आप लिख सकते हैं ए, और आपका फॉर्मूला हो जाएगा one minus V square upon C square, ऐसा हो जाएगा। तो ए डैश की वैल्यू आपको दे रखी है, कितनी हो जानी चाहिए, आधी होनी चाहिए, आधी। तो इसकी वैल्यू लिख सकते हैं अपन ए बाई टू, ए से ए कैंसिल कर देंगे, कैंसिल होने के बाद आपको यहाँ से वी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है जो कि C root three C by two मिलेगा, है ना। थोड़ा कैलकुलेट करके देख लेना। तो रूट three C by two आपको आंसर मिल जाएगा। और इसमें ध्यान रखेंगे, आपको लंबाई का फॉर्मूला आपने पढ़ा है, लेकिन इसमें वर्ताकार पटल का क्षेत्रफल पूछा है। क्षेत्रफल के लिए अपन को क्या करते हैं, लंबाई गुणा लंबाई, यानी कि लंबाई का स्क्वायर का फॉर्मूला लगाना है, ये ध्यान रखना। अगला अपने पास है एक जड़त्व निर्देश तंत्र के सापेक्ष वेग से गतिशील जड़त्व निर्देश तंत्र एस में एक फोटोन सी वेग से गति कर रहा है, इस फोटोन का निर्देश तंत्र एस डैश में वेग क्या होगा। देखो दोनों ही अपने पास क्या होते हैं, जड़त्व निर्देश तंत्र होते हैं। यदि आपके पास एक फ्रेम में फोटोन सी वेग से गतिशील कर रहा है तो दूसरे फ्रेम में भी आपको सी बाई टू वेग से ही क्या मिलेगा, गतिशील मिलेगा। उसका रीजन ये है, उसका रीजन ये है कि आप सी बाई टू वेग से ज़्यादा वेग किसी का नहीं कर सकते, ठीक है ना। आपको यदि वी वेग दे रखा होता तब तो अपन निकालते कि वी डैश की जो वैल्यू होगी कुछ होगी, लेकिन यदि वो सी वेग से गतिशील है तो इस फ्रेम, दूसरे फ्रेम में भी वो सी वेग से ही गतिशील होगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ध्यान रखना आप, ये आपके पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, आपेक्षिकता का विशिष्ट सिद्धांत किन निर्देश तंत्रों में लागू होता है? तो स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी जो है वो केवल जड़त्वीय निर्देश तंत्रों में ही लागू होती है, अजड़त्वीय निर्देश तंत्रों में लागू नहीं होती। अगला है, किसी छड़ की ऊंचाई, उचित लंबाई, सॉरी उचित लंबाई यानी कि एल नोट की वैल्यू दे रखी है सौ सेंटीमीटर। यदि छड़ जीरो पॉइंट एट वेग से गति शुरू करती है तो लंबाई होगी the proper length of rod, यानी कि आपको एल जीरो दे रखा है, आपके पास फॉर्मूला क्या होता है, एल बराबर एल जीरो और under root one minus V square upon C square होता है, यहाँ पर भी स्क्वायर है, ठीक है। आपको ये दे रखा है, ये वाली वैल्यू दे रखी है आपको कितनी, अस्सी दे रखी है। आपको निकालना क्या है, ये वाली वैल्यू निकाल रखी है, वेग आपको दे ही रखा है, ये यहाँ पर रख देंगे one minus zero point eight C upon C का होल स्क्वायर, और ये सी से सी क्या हो जाएगा, कैंसिल। सोल्व करेंगे, सोल्व करने के बाद आपको यहाँ पर आंसर आ जाएगा, और जो आपका आंसर है जो है वापस सेंटीमीटर में आएगा, और उसका आंसर है साठ सेंटीमीटर, ठीक है ना। तो आप इसको थोड़ा सोल्व करके देख लेंगे, साठ सेंटीमीटर आपके पास आंसर आ जाएगा। लोरेंज रूपांतरण समीकरण में एक जड़त्वीय निर्देश तंत्र के सापेक्ष नियत वेग से गतिशील निर्देश तंत्र में समय के रूपांतरण होंगे। तो आपको यहाँ पर लोरेंज रूपांतरण समीकरण लिखने हैं, लोरेंज रूपांतरण समीकरण क्या होंगे। तो इसके अलावा हम दो चीज़ें, दो तीन चीज़ें और देखते हैं कि आपेक्षिकता के जो विशिष्ट सिद्धांत हैं उनके मुख्य अभिकृत। देखो आपको मैंने क्वेश्चंस करा दी हैं, लेकिन क्वेश्चन में हम बहुत सारी चीज़ें नहीं डाल सकते और उनको आपको मैं सीधे ही डायरेक्टली समझा देता हूँ, जो कि आपको डायरेक्टली याद रखना है, आपको करवा भी रखा होगा।
पहला है आपेक्षिकता के विशिष्ट सिद्धांतों के दो अभिकृत होते हैं। ये क्वेश्चन पूछता है कितने अभिकृत होते हैं, तो दो अभिकृत होते हैं। पहला क्या है, पहला अभिकृत पूछ सकता है, दूसरा पूछ सकता है। तो पहला क्या है, भौतिक शास्त्र के नियम सभी जड़त्व निर्देश तंत्रों में एक समान रूप से लागू होते हैं। और दूसरा क्या है, प्रकाश की चाल निश्चित रहती है, यानी कि प्रकाश की चाल निर्वात में और सभी निर्देश तंत्रों में क्या रहती है, एक समान रहती है। इसके अलावा आपको लोरेंज रूपांतरण समीकरण भी याद रखने हैं, जो कि एक है X dash equal to gamma X minus V T, Y dash Y के बराबर होता है, जेड डैश जेड के बराबर होता है, और टी डैश होता है gamma T minus V upon C square into X के बराबर, ध्यान रखना। इसके अलावा आपको दो निर्देश तंत्रों में जो वेगों का रूपांतरण है वो भी आपसे पूछ सकता है। तो वेगों का जो रूपांतरण है यू एक्स बराबर होता है U X dash plus V upon one plus V upon C square U X dash, और एक होता है U X dash equal to U X minus V upon one minus V square C square into U X. तो ये किस पे डिपेंड करेगा, यदि एक बार तो आपके पास धनात्मक एक्स दिशा में चल रहा हो और एक बार यदि आपको ऋणात्मक एक्स दिशा में चल रहा हो तो अब आपको ऐसा लिखना है। इसके अलावा आपको लंबाई का फॉर्मूला जो है, आपको लंबाई दे रखी है, प्रॉपर लंबाई, उचित लंबाई एल जीरो, तो आपके पास जो आभासी लंबाई होगी वो कितनी होगी, एल बराबर L zero under root one minus V square upon C square. काल वाला भी आपको याद रखना है, समय, समय आपको दे रखा होगा घड़ी में, टी जीरो आपको दे रखा है जिसको आप अनुचित समय अंतराल बोल रहे हैं, तो आपको प्रेक्षित अंतराल निकालना है, टी जीरो बराबर T under root one minus V square upon C square. V क्या होगा, जिस वेग से घड़ी चल रही है या जिस वेग से निर्देश तंत्र चल रहा है उसकी चाल होगी। तो ये भी आप याद रखेंगे और इसमें से क्वेश्चन आपको सिंपल फॉर्मूले फॉर्मूले याद करने हैं। इनमें से आपको कम से कम ना तो दो क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट आपको एग्जाम में मिलेगा, ठीक है।